Body sob 19 एक thai movie है जो कि कॉप्स नंबर 19 के नाम से भी जानी जाती है। ये एक हॉरर थ्रिलर फ़िल्म है जिसे डायरेक्ट किया है पवीन पुरिजित पान्या ने। ये मूवी एक रियल मर्डर केस के ऊपर आधारित है जो कि थाईलैंड के एक डॉक्टर ने किया था। उसने अपनी वाइफ को बहुत ही बुरी तरीके से मारा था। तो चलिए मूवी की कहानी की ओर बढ़ने से पहले मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और जो बेल आइकॉन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो चलते हैं मूवी की ओर। जॉन एक इंजीनियरिंग का स्टूडेंट है, वो एक कॉन्सर्ट में मौजूद है। वहाँ उसकी नींद लग जाती है और वो एक सपना देखता है। सपने में जॉन देखता है कि एक आदमी एक औरत की बॉडी को काट रहा है और चारों ओर खून बिखरा हुआ है और एक भयानक बिल्ली आसपास घूम रही है। जॉन बहुत बुरी तरह से डर जाता है और उसकी नींद खुल जाती है। वो देखता है कि वो उसी कॉन्सर्ट में है। वो देखता है कि उसके हाथों पर कुछ निशान उभरे हुए हैं। वो निशान उसके देखते देखते गायब हो जाते हैं। जॉन अपनी सिस्टर आय के साथ एक किराए के घर में रहा करता था। जॉन अपने घर वापस आता है। उस वक्त मौसम बहुत ज़्यादा खराब था। घर में वो गार्बेज का बैग उठाकर बाहर रखता है। तभी उसे महसूस होता है कि बैग में कुछ हलचल हुई थी। वो बैग को खोलकर देखता है। उसे उस बैग में एक अनबॉर्न बेबी दिखाई देता है, जो कि जॉन को देखकर जोरों से चिल्लाने लग जाता है। इसके बाद के सीन में दिखाया जाता है कि जॉन के घर की लाइट चली गई है। वह टॉर्च लेता है और उस टॉर्च को जलाकर चारों तरफ़ देखने लग जाता है। तभी उसे महसूस होता है कि एक तरफ़ कपड़े से ढकी हुई एक लाश रखी हुई है और उसके पास एक बिल्ली घूम रही है। जॉन उस बिल्ली की ओर बढ़ता है, तब वह बिल्ली जॉन की तरफ़ पलट के जोरों से चिल्लाने लग जाती है। उस बिल्ली के मुँह में उस लाश का एक कटा हुआ हाथ है। हम देखते हैं कि जॉन की अब नींद खुल गई है। जॉन देखता है कि यह भी उसका एक और डरावना सपना था। अब मूवी को एक कपल की ओर ले जाया जाता है, जो कि डॉक्टर सोती और डॉक्टर उषा है। उषा सोती को नींद से उठाती है। उषा एक साइकोलॉजिस्ट है। उषा के पास डॉक्टर सोती का कॉल आता है। सूती को अपनी बुलेट चाहिए थी, जो उसे मिल नहीं रही थी। उषा को बुलेट्स के बारे में कोई भी जानकारी नहीं थी। वो सूती से कहती है कि वो बहुत ज़्यादा काम करने लगा है, इसी वजह से आजकल परेशान रहने लगा है और उसे अब अपना ध्यान रखना चाहिए। इधर हमें दिखाया जाता है कि सूती अपने कैबिन में है और वो उन बुलेट्स को अभी भी ढूंढ रहा है। तभी सूती के कैबिन में उसका जूनियर डॉक्टर जिब आता है और उसे बताता है कि स्टूडेंट्स क्लास में उसका वेट कर रहे थे। सूती क्लास में जाकर देखता है कि जिब अपने स्टूडेंट्स के साथ बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है। ये देखकर सुती को जिब के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। सुती जिब को कैबिन में बुलाता है और उसे बहुत डांटता है। जिब उषा का बहुत अच्छा दोस्त है। जिब सुती से उषा का हालचाल पूछता है, लेकिन सुती उसे उसका जवाब नहीं देता। जिब को सुती का व्यवहार बहुत ही वियर्ड महसूस होता है। इधर जॉन आई के साथ है और उसके खाना बनाने में हेल्प करता है। जॉन बाहर गाड़ी खड़ी देखकर आई से उस गाड़ी के बारे में क्वेश्चंस पूछता है। आई उसे बताती है कि वो गाड़ी उसके हाउस ओनर की है, जो कि उसने आई को चलाने के लिए दे रखी है।
और उनका हाउस ओनर उस घर में बहुत कम आया करता था। जॉन आय से उसके हाउस ओनर से मिलवाने के लिए कहता है, तब आय उसकी बात सुनकर जॉन को उस वक्त के लिए टाल देती है। जॉन प्रॉन्स को निकालकर कट करने लग जाता है। जॉन को अचानक ही ऐसा लगता है कि उन प्रॉन्स में से बहुत सारा खून निकलने लगा है और वो मूव कर रहे हैं। जॉन बहुत ज्यादा डर जाता है और उसकी उंगली इस कारण कट जाती है। आय एक मेडिकल स्टूडेंट है। वो चोन को सभी की नजरों से छिपाकर अपने हॉस्पिटल लेकर आती है। आय चौन की स्टिचिंग करना चाहती थी, लेकिन चौन उसके लिए उसे मना कर देता है। वो किसी एक्सपर्ट डॉक्टर को दिखाना चाहता था। आय चौन को वार्न करती है कि वो उस हॉस्पिटल में किसी को भी नहीं बताए कि वो वहाँ आय के साथ आया था और वो वहाँ से चली जाती है। चौन डॉक्टर जिप के पास जाता है और उसे अपनी उंगली दिखाता है। डॉक्टर जिप चौन का नाम पूछता है। जॉन के उसका नाम बताने पर भी जिप उसका विश्वास नहीं कर पाता। वो जॉन को उषा से बात करने के लिए उषा का नंबर लगाकर उसे फोन पकड़ा देता है। जॉन उषा की आवाज सुनकर फोन काट देता है और जिप के ऊपर गुस्सा करता है कि वो किसी से भी उसकी बात करवाना चाहता है और उसके कैबिन से निकलकर बाहर आ जाता है। जिप जॉन के पीछे पीछे बाहर आता है। वो एक कार्ड के ऊपर उषा का एड्रेस लिखकर जॉन को दे देता है। जिप जॉन को सजेस्ट करता है कि वो एक बार जाकर उषा से जरूर मिले। जॉन बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाता है कि उसे एक उंगली की मामूली सी चोट की वजह से साइकेट्रिस्ट के पास क्यों भेजा जा रहा है। वो इस बात का जिक्र आय से करता है। आय जॉन से पूछती है कि क्या उसे अभी भी वही बुरे सपने आते हैं। आय जॉन को सजेस्ट करती है कि उसे एक बार साइकेट्रिस्ट के पास जरूर जाना चाहिए। जॉन को उस रात फिर से एक बुरा सपना दिखाई देता है। वह देखता है कि रात को उसका दरवाजा अपने आप खुल गया है और एक न्यूली बॉर्न बेबी उस दरवाजे से होता हुआ उसके पलंग के नीचे घुस गया है। जॉन पलंग के नीचे झांक कर देखता है, तब उसे दो पैर और बहुत सारा खून दिखाई देता है। जॉन ये देख के बहुत ज्यादा डर जाता है। उसे तभी अपने सामने एक भयानक सूरत वाली लड़की दिखाई देती है। वो जॉन के ऊपर अटैक कर देती है। जॉन इस बात से और भी बुरी तरह से डर जाता है। तब हम लोगों को दिखाई देता है कि जॉन ने अपने अनकॉन्शियसनेस में आई को पकड़ लिया है और वो उसका गला दबाए जा रहा है। आई जोरों से चिल्लाने लग जाती है। तब जॉन को होश आता है और वो आई को छोड़ देता है। आई उसे दूसरे दिन ही साइकेट्रिस्ट से मिलने की सलाह देती है। जॉन उसकी सलाह मानकर अगले दिन उषा से मिलने के लिए जाता है। उषा उसे देखकर अचानक ही चौंक जाती है। उषा जॉन से उसकी बीमारी के बारे में बात करती है। जॉन उसे अपने को दिखाई देने वाले बुरे सपनों के बारे में बताता है। जॉन उषा को बताता है कि उसे वो सपने एकदम रियल होते हुए दिखाई देते हैं। उस सपने में जॉन एक औरत का मर्डर होते हुए देखता है, जिसकी बॉडी के किलर उसके सपने में छोटे छोटे टुकड़े कर रहा था और उस बॉडी के चारों तरफ बहुत सारा खून बिखरा हुआ था। जॉन उषा को बताता है कि उसे लगता है कि मरने वाली औरत उससे कुछ काम करवाना चाहती थी। उषा के और बातें पूछने पर जॉन उसे बताता है कि उसे लगता है कि दराराई नाम की एक लेडी है और जो उससे कह रही है कि उसे ढूंढो और वो जॉन से चाहती है कि वो उसे ढूंढे।
उषा उस वक्त चोन को वहाँ से भेज देती है। चोन को फिर आश्चर्य होता है कि उषा ने उसका कोई भी इलाज नहीं किया। उषा जिब को कॉल करती है और उससे दराराई नाम की लेडी के बारे में पूछताछ करती है। जिब उस वक्त उषा कोई बात को टाल देता है। उषा दराराई के बारे में गूगल पर ढूंढती है। तब उसे पता चलता है कि जिस हॉस्पिटल में सूती और जिप काम करते हैं, उसी हॉस्पिटल में दराराई साइकोलॉजी एंड न्यूरोलॉजिकल डिपार्टमेंट में हिप्नोसिस की प्रोफेसर हुआ करती थी। इधर जॉन एक बार फिर एक बुरा सपना देखता है। उसे इस बार दिखाई देता है कि आए की मेडिकल बुक खुली रखी हुई है। वो उसे उठाकर उसमें बनी हुई ह्यूमन बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स की पिक्चर देखने लग जाता है। जॉन को ऐसा महसूस होता है कि वो भी उन पिक्चर्स की तरह स्किनलेस हो गया है। वो बहुत बुरी तरह से डर जाता है। जॉन नींद से जाग जाता है। तब उसे दिखाई देता है कि एक आदमी एक लेडी को लेकर एक और चला जा रहा है। जॉन उन दोनों का पीछा करता है। तब वह देखता है कि वह आदमी उस लेडी को लेकर एक दरवाजे के अंदर से एक कमरे के अंदर चला गया है। उस लेडी के कोट पर उसका नाम दराराई लिखा हुआ था। वह आदमी अंदर जाकर उस रूम का दरवाज़ा बंद कर लेता है। जॉन उनके पीछे पीछे उस दरवाजे तक पहुँचता है। तभी दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है। जॉन उस दरवाजे में से झांकता है। तब उसे एक बहुत ही भयानक शक्ल दिखाई देती है और उसे ऐसा लगता है कि कोई उसे अंदर की ओर खींच रहा है। वह अपना हाथ छुड़ाता है और धक्के से वहीं ज़मीन पर गिर जाता है। जॉन देखता है कि उसके हाथ में एक रिंग है। जॉन उस रिंग को बहुत गौर से देखता है। तब उसे ऐसा लगता है कि उसे आय ने पुकारा है। आय के पुकारने से जॉन घबरा जाता है और रिंग उसके हाथ से गिरकर दरवाजे के नीचे से होते हुए कमरे के अंदर चली जाती है। उषा फिजियोलॉजी और न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट में जाती है। वहाँ पर वो डॉक्टर दराराई के बारे में पूछताछ करती है। वहाँ उसकी मुलाकात डॉक्टर दराराई की असिस्टेंट नॉक से होती है। इधर जॉन अपनी रिंग को ढूंढता है, तब वो देखता है कि जो दरवाज़ा उसे रात को दिखाई दिया था, वो उस जगह नहीं है। वो वहीं रखी हुई अलमारी को खिसकाने की कोशिश करता है। उसे ऐसा करते हुए देखकर आय उसे एक बार फिर से टोकती है। आय जॉन से कहती है कि ये घर उनका नहीं है और वो यहाँ रखे हुए किसी सामान को छेड़ नहीं सकता है। इधर हॉस्पिटल में नॉक उषा को दराराई के बारे में बताती है कि वो बहुत ही अजीब थी। उसे सभी स्टूडेंट बिच कहा करते थे। नॉक उषा को दराराई के क्लास में हुए इंसिडेंट के बारे में बताती है। जब दराराई की क्लास के समय एक स्टूडेंट के मोबाइल पर बहुत रिंग बजने लगी थी। दराराई उस स्टूडेंट के ऊपर बहुत गुस्सा हुई थी और उसने उस स्टूडेंट को हिप्नोटाइज कर दिया था। उस स्टूडेंट की हालत इतनी ज़्यादा खराब हो गई थी कि उसे देखकर वहाँ मौजूद बाकी स्टूडेंट्स डर से वो उस क्लास से भाग गए थे। स्टूडेंट्स दराराई को पसंद नहीं किया करते थे। उषा के पूछने पर नौक उसे बताती है कि दराराई को नौकरी पर सूती नहीं रखवाया था। नौक का कहना था कि दराराई एक सब्सटीट्यूट टीचर थी, इसीलिए उसे उसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं है और उसके एड्रेस के बारे में भी यहाँ कोई नहीं जानता है। नौक उषा से कहती है कि अगर उसे दराराई के बारे में और कुछ जानकारी चाहिए तो उसे सूती से बात करनी चाहिए, क्योंकि दराराई को सूती ने ही नौकरी पर रखवाया था। उषा अपने घर आती है और घर में आकर सूती को बताती है कि वो एक केस के सिलसिले में सूती के हॉस्पिटल गई थी और वहां उसकी मुलाकात नॉक से हुई थी। उषा सूती से दराराई के बारे में बात करना चाहती थी, लेकिन वो देखती है कि सूती उसकी कोई भी बात का जवाब नहीं दे रहा और उसकी बातों को इग्नोर कर रहा है। सूती उस वक्त चल रहे टीवी प्रोग्राम की ओर इशारा करके उषा को बताता है कि वो लोग कुछ ही दिन पहले उस प्रोग्राम को देखने के लिए गए थे। उषा सूती को समझ नहीं पाती और उससे कहती है कि वो उस प्रोग्राम को बीच में ही छोड़कर वहां से चला गया था। इधर हॉस्पिटल में नॉक अपने घर लौटने को होती है, तभी उसे एक बिल्ली दिखाई देती है जो कि लैब की ओर चली गई थी। नॉक बिल्ली के पीछे पीछे लैब की ओर आगे बढ़ने लग जाती है। वह आगे जाकर लैब के अंदर तक पहुंच जाती है। उस लैब में बहुत सारे एनिमल्स के स्पेसिमेन रखे हुए हैं। नॉक जैसे जैसे आगे की ओर बढ़ती है, हमें दिखाया जाता है कि वहाँ जार में रखे हुए एनिमल्स मूव करने लगे हैं। नॉक जब और आगे पहुंचती है तब वहाँ मौजूद तितलियों के स्पेसिमेन असली तितलियां बनकर नॉक के ऊपर हमला कर देते हैं। नॉक घबराकर पीछे हट जाती है और एक भयानक शक्ल वाली लेडी उसके सामने आ जाती है। नॉक उसे देखकर और भी ज्यादा घबरा जाती है। तभी एक कांटों वाला तार नॉक के चारों ओर लिपटना शुरू हो जाता है। वो तार नॉक की गर्दन में बहुत जोरों से धंस जाता है। हम लोगों को दिखाया जाता है कि चौन ये सब कुछ होते हुए अपने सपने में देख रहा था। वो नींद से जग जाता है और बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। उषा जब सोकर उठती है तब वो देखती है कि सूती बेड पर नहीं है। उषा मेड से सूती के बारे में पूछती है, पर उसने भी सूती को बहुत पहले से नहीं देखा था। चौन और उषा दोनों ही टीवी न्यूज पर देखते हैं कि नॉक की रात में ही हॉस्पिटल में मौत हो गई थी। उषा जिप से कॉल करके नॉक के एक्सीडेंट के बारे में पूछताछ करती है। उषा जिप को बताती है कि वो कल ही दराराई के बारे में जानने के लिए नॉक से मिली थी। इधर जॉन चुपके से हॉस्पिटल में पहुंचता है और उस जगह जाता है जहां पर नॉक की एक्सीडेंटल डेथ हुई थी। पुलिस उसे फॉरेंसिक ऑफिसर समझ के अंदर जाने की परमिशन दे देती है। जॉन अंदर जाकर नॉक की बॉडी को देखता है। तब अचानक ही जॉन का हाथ उस बॉडी द्वारा पकड़ लिया जाता है। जॉन उस बॉडी को मूव करते हुए देखकर बहुत ज्यादा घबरा जाता है। जॉन नॉक के मरने से बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। इधर उषा हॉस्पिटल में आकर जिप से मिलती है और उससे दराराई के बारे में पूछताछ करती है। उषा को जिप से पता चलता है कि सूती और दराराई के बीच में अफेयर चल रहा था। वो बहुत ज्यादा अपसेट हो जाती है। उषा अपने घर आती है और सूती से उसके और दराराई के अफेयर के बारे में बात करती है। सूती उषा को बताता है कि उसके और दराराई के बीच में जो कुछ भी था वो बहुत पहले ही खत्म हो चुका था। सूती उषा को समझाने की कोशिश करता है। जॉन अपने नाइटमेयर्स के बारे में एक बार फिर से उषा से बात करना चाहता था। वो उषा के घर फोन करता है, तब उसे पता चलता है कि उषा हॉस्पिटल गई हुई थी। जॉन उषा से मिलने के लिए हॉस्पिटल चला जाता है। वहाँ उसकी मुलाकात जिब से होती है। जिब के बताने पर कि उषा वहाँ से जा चुकी है, जॉन भी वहाँ से निकलने वाला होता है, तभी वो उस काली बिल्ली को जिब के आसपास देखता है। जॉन जिब को वार्न करता है और उसे कहता है कि वो संभल कर रहे, हो सकता है कि इस बार जिब मारा जाए। अब हम लोगों को दिखाया जाता है कि जिब अकेला ही गलियारे में चलता जा रहा था, तभी उसे एक काली बिल्ली दिखाई देती है जो कि अपने पास पड़े हुए खून को पी रही थी। जिब उसे देखकर डर जाता है। तभी उसके पास वही भयानक शक्ल वाली औरत आ जाती है। उस औरत के हर तरफ से खून और एसिड निकलना शुरू हो जाता है। जिब उस एसिड भरे खून में डूब जाता है और उसी वक्त उसकी मौत हो जाती है। इधर जॉन अपने घर में सूप पी रहा होता है, तभी उसे अपने सूप बाउल में एक अनबॉर्न बेबी दिखाई देता है। वो बहुत बुरी तरह से डर जाता है और अपने सूप बाउल को जोरों से फेंक देता है। जॉन वॉशरूम में जाकर टब के अंदर बैठ जाता है। जॉन एक बार फिर से सपना देखने लग जाता है। जॉन को एक बार फिर से वो दरवाजा दिखाई देने लग जाता है। वो देखता है कि वो उस दरवाजे तक पहुंच चुका है और वो अलमारी दरवाजे के सामने से एक तरफ खिसकी हुई है। जॉन देखता है कि इस वक्त वो दरवाजा खुला हुआ था। जॉन उसके अंदर झांकता है, तब उसे वहां दराराई दिखाई देती है जो कि जिंदा थी और हिलडुल रही थी और कोई उसके पास बैठा हुआ एक बड़े से चाकू को लेकर दराराई के टुकड़े टुकड़े कर रहा था। चोन बहुत बुरी तरह से घबरा जाता है। तभी वो आदमी चोन की ओर मुड़कर देखता है। चोन उस आदमी की शक्ल देखकर हैरान हो जाता है क्योंकि वो आदमी चोन खुद था। तभी चोन को कोई धक्का देकर उस कमरे के अंदर ढकेल देता है। चोन को ऐसा लगता है कि कोई उससे कह रहा है कि तुम्हारे साथ ऐसा ही होना चाहिए था। चोन को ये भी लगता है कि दराराई उससे कह रही है कि वो आकर उसे ढूंढे। चोन इस बातों से बहुत बुरी तरह से डर जाता है और जोर से चिल्लाने लग जाता है। चोन को वहाँ अपने पैरों के नीचे से वही रिंग मिल जाती है। चोन को वहीं पर एक ड्रम में कुछ अधजली पिक्चर्स मिलती हैं जो कि सूती और दराराई की हैं। उसे सूती के ऊपर बहुत गुस्सा आता है और वह वहां से तुरंत ही बाहर की ओर भागता है। जॉन अपने कमरे में आकर अपनी सिस्टर का वॉलेट देखता है। उसमें उसे सूती के साथ अपनी सिस्टर की पिक्चर्स मिलती हैं। उसे अपनी सिस्टर के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। वो तुरंत ही बाहर की ओर दौड़ जाता है। इधर उषा के पास एक कॉल आता है जिससे उसे पता चलता है कि जिब मर चुका है। उषा जिब की बॉडी को देखने के लिए हॉस्पिटल जाती है। वहाँ पुलिसमैन उसे एक कार्ड देता है जो कि उन्हें जिब की बॉडी के पास से मिला था। उस कार्ड के ऊपर उषा का नाम और फोन नंबर लिखा हुआ था। ये वही कार्ड था जो जिब ने चौन को दिया था। उषा चौन का एड्रेस लेकर उसके घर जाती है। उषा चौन के घर में उसी कमरे तक पहुंच जाती है जो कि चौन ने देखा था। वहां उषा को वही अजली पिक्चर्स दिखाई देती है। तभी उषा के पास चौन का कॉल आता है। चौन उषा से पूछता है कि वो उस वक्त कहाँ है, क्योंकि चौन उस वक्त उषा से मिलने उषा के घर के बाहर पहुंच गया था। उषा चौन के मुंह से ये सुनकर बहुत बुरी तरह से डर जाती है। वो चौन से कहती है कि वो घर पहुंच रही है और वो उसके घर के बाहर ही रहे। वो अपनी बेटी को कॉल करके तुरंत ही उसे मेड के साथ किसी अच्छी सी जगह छुप जाने के लिए कहती है। इधर जॉन उषा के घर के बाहर उसका वेट कर रहा होता है, तभी वो देखता है कि उषा के घर की विंडो में वही भयानक औरत उषा की बच्ची को लेकर खड़ी हुई थी। जॉन बहुत बुरी तरह से घबरा जाता है। वह तुरंत ही घर के अंदर की ओर दौड़ लगा देता है। जॉन अंदर एक कमरे में पहुंचता है। वहां पर उसे एक चद्दर के अंदर कोई दिखाई देता है। उषा की बेटी अपनी मेड के साथ उसी रूम की एक अलमारी के अंदर बंद है। जॉन उस बेडशीट को हटाता है, तब उसे उस बेडशीट के नीचे कोई भी दिखाई नहीं देता। जॉन ये देखकर बहुत बुरी तरह से घबरा जाता है। तब तक उषा वहां पहुंच जाती है। उषा जॉन को वहां देखकर बहुत बुरी तरह से डर जाती है। वो अपनी बेटी को आवाज लगाकर पूछती है कि क्या वो ठीक है। जॉन उषा को देखता है और उसे याद दिलाता है कि वो उसका पेशेंट है। जॉन उषा को कहता है कि सूती ने ही डराराई का मर्डर किया था, सूती ने ही जिब और नोक का भी मर्डर किया था और अब उसकी बहन आय गायब है और जॉन को ऐसा लगता है कि आय का मर्डर भी सूती कर देगा। उषा जॉन को कहती है कि पुलिस को उसके बारे में सब कुछ पता चल चुका है। वो जॉन को आगे बताती है कि आय अब जिंदा नहीं है, वो बहुत पहले मर चुकी है और जॉन जिन मर्डर्स की बात कर रहा है वो सभी मर्डर्स जॉन ने ही किए थे। जॉन उषा के मुंह से ये बातें सुनकर चौंक जाता है। उषा जॉन को बताती है कि वो जॉन नहीं है, जॉन बहुत पहले ही मर चुका है। जॉन मॉर्ग में बॉडी नंबर 19 के रूप में अभी भी मौजूद है। वो मॉर्ग के कार्ड को जॉन को दिखाती है। जॉन को तभी ऐसा लगता है कि वो भयानक औरत उसके सामने एक बार फिर से आ गई है और उसके ऊपर अटैक कर रही है। जॉन वहीं रखी हुई एक रॉड उठाता है और उसके ऊपर अटैक कर देता है। एक्चुअल में जॉन ने उषा के ऊपर अटैक किया था और रॉड उषा के पेट में घुस जाती है। ये देखकर उषा की बेटी, जो कि अलमारी में से सब कुछ देख रही थी, बहुत जोरों से चिल्लाने लग जाती है। जॉन उसकी चीख की आवाज सुनकर तुरंत ही वहां से बाहर निकल जाता है। जॉन उषा के दिए हुए कार्ड को लेकर मॉर्ग में आता है और वहां पर बॉडी नंबर 19 को बाहर निकालता है। वो उस बॉडी को देखता है, वो बॉडी जॉन की होती है। हमें दिखाया जाता है कि जॉन की बॉडी को मॉर्ग की ड्रॉयर से निकालने वाला सूती था। सूती को जॉन की बॉडी देखकर याद आता है कि जॉन दराराई का भाई था और वो हैवी ब्लीडिंग के कारण बहुत पहले मर चुका था। दराराई को उसकी मौत का सदमा पहुंचा था क्योंकि उन दोनों भाई बहन के अलावा इस दुनिया में उनका और कोई नहीं था। हमें ये भी दिखाया जाता है कि आय सूती की इमेजिनरी सिस्टर थी। जॉन की जगह सूती उस कॉन्सर्ट में मौजूद था जिस कॉन्सर्ट से इस मूवी की शुरुआत हुई थी। सूती की उंगली प्रॉन काटते हुए कट गई थी, जिसका इलाज करवाने वो जिप के पास गया था। जिप सूती को उस तरह से देखकर चौंक गया था और उसने सूती को फर्दर इलाज के लिए उषा के पास रेफर कर दिया था। उषा सूती को एक पेशेंट के रूप में देखकर हैरान हो गई थी। उषा को और भी हैरानी इस बात पर हुई थी कि सूती ने उसे पहचाना नहीं था और वो एक अनजान लड़के जॉन की तरह से बिहेव कर रहा था। सूती ने ही नॉक को मारा था और सूती ने ही जॉन बनकर पहले जिप को वार्न किया था और फिर उसे मार डाला था। सूती मॉर्ग में बॉडी नंबर 19 के पास ही खड़ा हुआ होता है, तब उसे अरेस्ट कर लिया जाता है। जिस रूम में अजली पिक्चर्स मिली थी, उस रूम को पूरी तरह से सील कर दिया जाता है। उषा को होश आता है, उसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहां पर वो अपनी बेटी से मिलती है। हमें कोर्ट का सीन दिखाया जाता है, जहां बताया जाता है कि सूती मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर से सफर कर रहा था। डॉक्टर ये भी बताती है कि उसे सूती के टेस्ट करते समय ऐसा महसूस हो रहा था कि वो पूरे समय हेलुसिनेशन में था। सूती से पूछे जाने पर कि क्या वह जानता है डोराराई का मर्डरर कौन है, सूती अपने आप को चौन समझता है और डॉक्टर सूती को मर्डरर बताता है। उसके मुंह से ये सब सुनकर कोर्ट में बैठे हुए सभी लोग जोरों से हंसने लग जाते हैं। डॉक्टर सूती को दिमाग के इलाज के लिए रेफर कर दिया जाता है। जब सूती को हॉस्पिटल ले जाया जा रहा था तब भी वह हेलुसिनेशन में था। वह अपने पास बैठे डॉक्टर्स की किसी भी बात का जवाब नहीं देता। तभी वैन अचानक से रुक जाती है। डॉक्टर सूती को एक गाना सुनाई देता है और वो वैन का दरवाजा खोलकर बाहर निकल जाता है। सामने से आ रही एक वैन में रखी हुई लोहे की बड़ी बड़ी छड़ें डॉक्टर सूती की छाती में घुस जाती हैं। इस वक्त मूवी में हमें डॉक्टर सूती के फ्लैशबैक को दिखाया जाता है, जिसमें दिखाते हैं कि डॉक्टर सूती दराराई को डेट कर रहा था। दराराई सूती और उसकी पिक्चर को लेकर सूती को ब्लैकमेल करने लगी थी, जिसे देखकर सूती ने बेहोशी की कुछ ड्रग्स दराराई की ड्रिंक्स में मिला दी थी। दराराई समझ गई थी कि अब डॉक्टर सूती उसके साथ कुछ गलत करने वाला था। उसने उसी वक्त सूती को हिप्नोटाइज कर दिया था और उसे कहा था कि जब भी वह उस खास गाने को सुनेगा तब वह अपने आप में नहीं रहेगा और वह अपने आप को चौन महसूस करने लग जाएगा। सूती ने दराराई को रिंग पहनाई थी। सूती दराराई को ड्रग्स की ही हालत में उस घर में लेकर गया था और उसे एक इंजेक्शन लगाकर पैरालाइटिक कर दिया था। सूती ने दराराई को उस हालत में जिंदा ही काट डाला था। सूती ने देखा कि दराराई के पेट में उसका अनबॉर्न बेबी था। सूती उस वक्त दराराई को प्रेग्नेंट देखकर बहुत रोया भी था। उस दिन के बाद से ही सूती जब भी उस गाने को सुनता था वो एक तरह से हिप्नोटाइज हो जाता था और अपने आप को जॉन समझने लग जाता था। अब हम एक बार फिर से प्रेजेंट में आते हैं, जहां पर डॉक्टर सूती के शरीर में आयरन की रॉड्स घुसी हुई थी। उसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहां पर उसका ऑपरेशन किया जाता है। डॉक्टर सूती की पूरी बॉडी खुली हुई है। डॉक्टर सूती का ऑपरेशन कर रहे होते हैं, तभी वहां पर वही भयानक औरत जो कि दराराई है आती है और डॉक्टर सूती के कान में कहती है कि वह उसे अब अपने हिप्नोटाइज से आजाद कर रही है। वह एक चुटकी बजाती है और डॉक्टर सूती को होश आ जाता है। वह अपना ऑपरेशन होते हुए देखकर बहुत जोरों से चिल्लाने लग जाता है और उसी टेबल पर।